गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस, मैं हूं आपके साथ साक्षी केसरी। AajKaAkhbar में आप सभी का स्वागत है। हर रोज की तरह अखबार की सुर्खियों के बारे में हम बातचीत करेंगे। दैनिक जागरण हो, दैनिक भास्कर हो, अमर उजाला हो, नवभारत टाइम्स हो, हिंदुस्तान, इन न्यूज़पेपर की सुर्खियां क्या कहती हैं, इस पर आज होगी चर्चा। तो सबसे पहले उस खबर की बात कर लेते हैं जो लगभग सभी न्यूज़पेपर की हेडलाइंस में है और ये जुड़ी हुई है भारतीय जनता पार्टी से। जी हाँ, चूंकि कल बयालीसवां स्थापना दिवस था भारतीय जनता पार्टी का और बीजेपी में धूमधाम से इस दिन को मनाया गया। देश भर में बीजेपी के दफ्तर पर कार्यकर्ताओं ने जोरदार तरीके से स्थापना दिवस को मनाया और इस खास अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन भी था। वर्चुअल तरीके से उन्होंने देश भर के बीजेपी के कार्यकर्ताओं, नेताओं, सांसदों को संबोधित किया और उनमें जोश भरा। चूंकि स्थापना बयालीस साल हो चुके हैं भारतीय जनता पार्टी को अस्तित्व में आए हुए और इसी को देखते हुए कल का जो दिन था वो बीजेपी के लिए बहुत खास रहा। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने वर्चुअल संबोधन में ये बात रखी कि निडर होकर के दुनिया के सामने भारत खड़ा है और बीजेपी की सरकार जहां जहां पर है, जिस जिस राज्य में है, वहां पर अब जो परिस्थितियां हैं, जो तस्वीर है प्रदेश की, वो बदल रही हैं और आगे भी बदलने की पूरी पूरी कवायद है। तो प्रधानमंत्री ने ये भी बात रखा कि बीजेपी में जो है परिवारवाद का कोई भी जगह नहीं है परिवारवाद के लिए। यहाँ पर हर एक नेता हो, चाहे छोटा कार्यकर्ता हो, चाहे बीजेपी के समर्थक हो, सभी को पूरी पूरा सम्मान दिया जाता है। साथ ही उन्होंने देखिए ये भी कहा, ये हिंदुस्तान पेपर में साफ-साफ इसमें बताया गया है कि भारत बिना डर के और दबाव के अपने हितों के लिए आज काम कर रहा है। दूसरे देशों की अगर बात करें तो भारत अब काफ़ी विकास कर चुका है, जो कि विकासशील देश में भारत आता है, लेकिन अब भारत की तस्वीर बदल रही है। साथ ही उन्होंने कार्यकर्ताओं में भी जोश भरा और ये कहा कि जो लोगों की सेवा करनी है उसमें कहीं भी कोई कमी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ये मानती है कि ये लोगों की सेवा करने वाली पार्टी है, गरीबों की पार्टी है और बिना किसी भेदभाव के हर एक लोगों तक हर एक लाभ पहुंचाने की कोशिश की जाती है। ना धर्म देखा जाता है, ना जाति देखी जाती है, चाहे वो किसी भी मजहब का हो, चाहे वो किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, किसी भी जाति का हो, बिना भेदभाव के जो सरकारी लाभ हैं, जो सुविधाएं हैं, वो आम जनता तक पहुंचाई जाती है। तो ये तमाम बातें प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में रखी। साथ ही ये भी कहा कि भारत जो है अब एक श्रेष्ठ भारत की तरफ बढ़ रहा है और एक ही मंत्र है बीजेपी का कि भारत को आगे लेकर के जाना और भारत के हितों के लिए आ, जो बेहतर हो सकेगा वो काम करना। तो स्थापना दिवस के दिन उन्होंने ये भी कहा कि नई परिस्थितियों में भाजपा और उसके कार्यकर्ताओं का दायित्व भी बढ़ गया है। तो कार्यकर्ताओं में भी जोश उन्होंने बढ़ा, भरा कि जो भी काम है, लोगों की जनसेवा करनी है, इसमें कहीं से भी कोई कोताही नहीं होनी चाहिए, बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिए, कार्यकर्ताओं से ये कहा। साथ ही उन्होंने कहा कि बदलते वैश्विक परिदृश्य में खुल रहे संभावनाओं के नए दरवाजे खुल रहे हैं बीजेपी के राज में। तो ये तमाम न्यूज़पेपर की आज हेडलाइंस में ये तमाम बातें जो बड़ी बातें रही हैं प्रधानमंत्री की, वो रखी गई हैं। वहीं चलिए आगे बढ़ते हुए दूसरी खबर की बात कर लेते हैं जो कि रूस और यूक्रेन के युद्ध से जुड़ी हुई है, जो लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। एक महीने से ऊपर का समय हो गया है और युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब भारत ने इस पर अपना रुख अख्तियार किया है। भारत की तरफ से विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद ने ये साफ-साफ कहा है कि यूक्रेन संघर्ष का हल हिंसा नहीं है बल्कि संवाद है। हालाँकि रूस और यूक्रेन के बीच कई दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन ये बेनतीजा रही है। ये लेकिन यूक्रेन की राजधानी कीव पर जिस तरीके से कब्जा करने के लिए रूस लगातार हमले कर रहा है और अभी भी ये हमले रुके नहीं हैं। वहीं यूक्रेन की राजधानी कीव से 60 किलोमीटर दूर बूचा शहर में जिस तरीके से हमला किया गया, वहां सड़कों पर 400 से भी ज़्यादा लाशें बिछी हुई नजर आईं। इसको लेकर के अब भारत ने इसका, इसकी निंदा की है और ये कहा कि अब युद्ध को विराम लग जाना चाहिए। और साथ ही इसके लिए भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भी यूक्रेन के बुका में आम नागरिकों की हत्या की निंदा करते हुए स्वतंत्र जांच की मांग की है। तो देखिए, रूस का नाम लिए बगैर भारत के विदेश मंत्री ने ये बात रखी कि स्वतंत्र जांच होनी चाहिए, इस युद्ध पर विराम भी लगना चाहिए कि जो नरसंहार हो रहा है वो ठीक नहीं है, युद्ध कोई हल नहीं है, जाने जा रही हैं, नुकसान इतना ज़्यादा हो रहा है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूक्रेन और रूस पर ही इसका असर पड़ रहा है, इसका असर देश के दूसरे, दुनिया के दूसरे देशों पर भी इसका बुरा असर पड़ रहा है। वहीं भारत की तरफ से ये भी साफ किया गया है कि जो रूस के साथ उनकी व्यापारिक रिश्ते हैं वो भी कहीं खराब ना हो। रूस ने भी अभी तेल की कीमतें जिस तरीके से भारत में बढ़ रही हैं, इसको लेकर के रूस ने भी अपना रुख अख्तियार किया। उसने कहा है कि भारत को कम कीमतों पर चीज़ें, तेल का आयात जो है किया जाएगा, अब निर्यात जो है वो किया जाएगा। लेकिन अब देखना होगा कि इस पूरे मामले को लेकर के आखिर ये युद्ध रुकता कब है। हालांकि इसके पहले भारत की तरफ से कुछ भी आधिकारिक तौर पर नहीं कहा गया था, लेकिन अब विदेश मंत्रालय की तरफ से विदेश मंत्री ने ये कहा कि यूक्रेन संघर्ष का जो हल है वो हिंसा नहीं है बल्कि संवाद है और इसकी स्वतंत्र जांच होनी चाहिए।
और देखिए, और खबरों में अगर आगे बढ़ते हैं तो राजनीति से जुड़ी एक खबर जो कि सुर्खियों में है उसकी बात कर लेते हैं। चूँकि संजय राउत जो कि शिवसेना के नेता हैं, उन पर जो है उनके परिवार पर जिस तरीके से ईडी का सिकंजा कसा है, उसको लेकर के शरद पवार ने कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की थी और उन्होंने ये बात रखी। संजय राउत भले ही अपनी बयानबाजी वो देते रहे हैं, अपने तीखे अंदाज के लिए वो जाने जाते हैं, लेकिन कहीं से भी उन पर जिस तरीके की कार्रवाई हुई है वो अन्याय है, ऐसा कहना है शरद पवार का। उन्होंने कहा कि चूँकि प्रधानमंत्री से उनकी मुलाकात हुई, उन्होंने ये बात रखी उनके सामने कि संजय राउत के साथ जो हुआ है वो ठीक नहीं है, क्योंकि वो केवल राज्यसभा सदस्य ही नहीं बल्कि पत्रकार भी हैं संजय राउत, और अगर वो अपनी बात रखते हैं, तीखे अंदाज में रखते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि उन पर कार्रवाई की जाए। हालाँकि ये कार्रवाई ईडी की तरफ से की गई है, लेकिन शरद पवार ने मुलाकात की प्रधानमंत्री से और अपनी बात रखी। वहीं एक जो खबर लगातार सुर्खियों में बनी हुई है, गोरखपुर में जो हमला किया था आरोपी मुर्तजा ने सुरक्षा कर्मियों को, उसको लेकर के लगातार जांच चल रही है। यूपी एटीएस की टीम जो है लखनऊ कल लेकर के आई मुर्तजा को, वहां पर भी कनेक्शन देखने की कोशिश की जा रही कि आखिर इस आरोपी की का कनेक्शन क्या है, इसकी मंशा क्या थी, क्योंकि ये भी बात सामने आ रही है कि इंटेलिजेंस के पहले ही वो रडार पर था, इंटेलिजेंस उसकी तलाश कर रही थी और इसी वजह से जब उसे इस चीज़ का डर सताया तभी मुर्तजा ने इस तरीके के घटना को अंजाम दिया। आनन फानन में उसने सुरक्षा कर्मियों पर हमला कर दिया डर के कारण। लेकिन अब इसका कनेक्शन जो है कहीं ना कहीं टेरर से मिलता हुआ नजर आ रहा है। तमाम जगहों से इसका कनेक्शन मिल रहा है, चाहे वो संभल हो, मुंबई हो, अब लखनऊ से लाया गया है मुर्तजा को। मुंबई की अगर बात करें तो मुंबई में ही आईआईटी इंजीनियरिंग करने के लिए वो मुंबई में रहा था, इंजीनियर इंजीनियर की उसने पढ़ाई की और उसके बाद अब ये अचानक से जिस तरीके से इसने अपना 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 लाइन बदल दिया, अब आतंक की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि देखिए जो कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं आतंकी कनेक्शन हो, की तरफ ही इशारा कर रहा है। यूपी एटीएस मुंबई पहुंची थी, वहां पर सारी जानकारी इकट्ठा की गई आरोपी मुर्तजा के को लेकर के, साथ ही संभल भी गई, वहां पर भी उसके कनेक्शन थे। जो आरोपी मुर्तजा है उसकी पहली पत्नी शादमा से भी बातचीत की गई, जानने की कोशिश की गई कि आखिर वो किस तरीके का व्यक्ति है, चूंकि वो इंजीनियर रहा है और आईटी इंजीनियरिंग करने के बाद इस तरीके की जो देशद्रोही हरकतें वो कर रहा है, आखिर उसके पीछे की क्या वजह है, कौन लोग हैं जो उसे भड़का रहे हैं या किन लोगों के साथ वो जुड़ा हुआ है, ये कनेक्शन कहाँ से कहाँ तक है, ये सारी चीज़ें जानकारी जो है यूपी एटीएस की तरफ से जुटाई जा रही है। फिलहाल जो इस पर अपडेट होगी वो हम आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन जो अपडेट अब तक मिली हुई है उसके उसके मुताबिक आपको बता दें कि इस मामले में 12 संदिग्ध लोगों को गिरफ्त में लिया गया है एटीएस की तरफ से, और साथ ही उनतालीस लोगों से पूछताछ करने की तैयारी में भी एटीएस जुटी हुई है। नोएडा हो, कानपुर हो और या फिर संभल हो, ये कई शहरों में छापेमारी भी इसीलिए की जा रही है। पूरे सात शहर ऐसे हैं जहां पर इसका कनेक्शन जो है मिलता जा रहा है, कड़ियां एक के बाद एक जुड़ती जा रही हैं, लेकिन इसके पीछे खुलासा क्या होता है ये देखना होगा और आने वाले वक्त में उसका भी खुलासा एटीएस की टीम करेगी, क्योंकि जिस तरीके से एटीएम एटीएस की टीम जो है मुस्तैद नजर आ रही है, हर दूसरे दूसरे शहरों में जाके छापेमारी की जा रही है और कनेक्शन ढूंढने की कोशिश जो है एटीएस की इस वक्त चरम पर है और उम्मीद की जा रही है कि जल्द से जल्द इस पूरे मामले पर भी खुलासा हो जाएगा। तो 12 लोगों को गिरफ्त में लिया गया है, आगे क्या इस पर अपडेट होगी वो हम आपको बताएंगे। एक और जो महत्वपूर्ण खबर की है जानकारी वो भी आपको दे दें, जो कि हिंदुस्तान न्यूज़पेपर ने फ्रंट पेज पर इसको प्राथमिकता दी है। ये है उन अभ्यर्थियों के लिए जो कि जेईई मेंस का, की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बता दें कि जेईई मेंस का पहले चरण का जो एग्ज़ाम होना है वो जून में होना है। नीट 17 जुलाई को एग्ज़ाम होगा। तो इन बच्चों के लिए डेट का जो एग्ज़ाम की डेट है वो भी सामने आ गई है। जो इनकी तैयारी है वो अब लगभग लगभग पूरी हो चुकी है और ये जो अभ्यर्थी हैं वो इंतज़ार भी कर रहे थे कि परीक्षा की तारीख कब आएगी, तो अब ये सामने आ चुकी है। इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस 2022 की तारीखें बदल दी गई हैं। अप्रैल सत्र में होने वाली परीक्षा अब जून में और मई की परीक्षा जुलाई में होगी, ये जानकारी यहाँ पर साझा की गई है। वहीं अगर मेडिकल में प्रवेश की परीक्षा नीट की बात करें तो 17 जुलाई को परीक्षा कराई जाएगी और इसके लिए पंजीकरण प्रक्रिया जो है शुरू कर दी गई है। बुधवार को ही इसकी शुरुआत होगी, यानी कल से ही इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं पहला सत्र जो है उसके लिए भी देखिए तारीखें दे दी गई हैं, अलग अलग तारीखें हैं जो कि अब अप्रैल की जगह जून और मई में इसकी परीक्षा की जाएगी। तो ये भी एक अहम जानकारी है। और साथ ही एक और जो अहम जानकारी है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं और बता दें आपको कि कोरोना के नए स्वरूप एक्सी की देश में दस्तक होती हुई नजर आ रही है। हालांकि स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से इसकी कोई आधिकारिक तौर पर जानकारी अभी साझा नहीं की गई है, लेकिन एहतियात के तौर पर यह कहा जा रहा है कि जो कोरोना के गाइडलाइंस रहे हैं, यानी मास्क लगाना की जो बात कही जाती है उस पर लोगों का ध्यान हमेशा रहना चाहिए। मास्क का उपयोग ज़रूर करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी ज़रूर करें। तो ये रही तमाम खबरें। अब इस पर, इन खबरों पर जो अपडेट आते रहेंगे दिन भर उस पर हमारी नज़र होगी और हम आप तक साझा करते रहेंगे। तो आज के अखबार में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए इंडिया वॉइस। नमस्कार।